आईए दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी जगे लेके चलते हैं, गड़ी वाले ताल पर, जो आपने सायद ऐसा नजारा कभी नहीं देखा होगा, हम आज अपनी टीम के साथ यहां पर आए हैं, यह चनल पर जुनने के लिए, यूट्यूब चनल को स्क्राइब करें, चलिए, यह धापक computer center है, और यहां से कहानी शुरू होती है, आज रात यह कहानी शुरू होती है, बारा बज़े से, बारा बज़े यहां तक पानी आजाता है, यह रात करना जा रहा है, इसलिए कुछ ऐसा द्था होगा आपको, यह रात के नजारे हैं, यहां तक, center तक पानी आ आप चलते हैं हम लोग सुबह. शुबह ये वीडिओ मैंने आपको साहएbir पहले बताया था, ये कल वाला वीडिओ था कल वाले वीडिओ में क्या था? कि ये देखिये ताल भर छुकाता इतना देख लेजी आप लोग इतना भर चुका था आप लोग देख रहे हैं ये गड़ी वाला ताल है जो सीप्री और मुरेना हाईवी को लिंक करता है और आईए हम इसके बारे में बता हैं आपको ये जो ताल की ये देख रहे हैं ग्राउंड है इसके तर पानी गिरता है तो ये खुटता नहीं है मजबूत है इदर दोनों साइड एरिया देख लिए आप लोगोंने अभी ताल भरा नहीं है ये देखे जो पार जो बंदी हुई है ना पत्तर की पकी ये बहुत मजबूत पार है अब ये खाली है आप लोग दिख रहे हैं ये खाली है ठीक अब क्या देखते हैं अपनों लोग कल जैसे हम लोग कल गई तो हमने क्या देखा कि ताल के अंदर से कुछ बुलुले से या उपर से कुछ हो रहा था समझ में नहीं आ था क्या हो रहा ये पर हमने अपने टीम के के साथ उसको अच्छी से अध्यन किया तो पता चला बादल है न वो हमारे ताल से पानी को भर रहा है अपनी बादलों में कितना न जा रहा है बहुत सुंदर न जा रहा था ये बहुत सुंदर न जा रहा लगा ये देखिए किस तरह से बादल ताल में से पानी को उपर ले ज अब इसके बाद आप देखें जो पार थी ना पानी वाली वो बिलकुल खाली थी अब देखिए, पत्तर की जो दीवाल बताई थी मैंने, इधर खाली ताय तार भरागवा था अब देखिए, उस पैसे पानी कैसे नीचे के और गिर रहा है, इसको कहते है बीयर को दकना, यानि पानी उपर से कूत के इधर निकलना, साइपरा के और, यानि मुरेना के और जान इदे किस तरह से पानी उपर से गिर रहा है मतलब भर चुका है